ओद्योगिक शेत्र बद्दी से चमबा गए ट्रक ट्राइवर और क्लीनर कोरोना पॉजिटिव पाये जाने के बाद से इनके संपर्क में आए बारह लोगों को होम कॉरेंटीन किया गया है और उनके संपर्क में आए अन्य लोगों की भी छानबीन की जा रही है ओद्योगिक शेत्र बीबीएन से पास लेकर चमबा गए ट्रक ट्राइवर और क्लीनर कोरोना पॉजिटिव पाये जाने के बाद इनके संपर्क में आए बारह लोगों को होम कॉरेंटीन किया गया है मिली जानकारी के अनुसार 30 अप्रेल को बरोटी वाला ट्रक यूनियन से ट्रक चालक और क्लीनर टैक्सी के माध्यम से नालागड पहुँचे थे और नालागड एस्टियम कारेले से पास बना कर अन्य तीन लोगों के साथ नालागड के धबोटा बेरियर से होकर वे पंजा पहुए टैकषी मालिक जो उन्हें 30 अप्रेल को लेकर गए थे उनके परिवार के तीन सदस्यों और उनके मकान में रह रहे है चार कि राधारों समय टैक्सी को इस्तिमाल करनेवाले दूसरे चालक समेत उसके परिवार के तीन सदस्यों को होम करिंटेन कर दिया गया है इसके साथ ही सभी के कोरोना नमूने एकत्रित कर चांच के लिए भेज दिये गए हैं वहीं मामली के पुष्टी करते हुए ASP बद्दी N.K. शर्मा ने बताया कि चमबा में पाए गए दो कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति 30 अपरेल को नाला गड़ के धवोटा बैरियर होकर चमबा गए हैं वहां उनके संपर्क में आए 12 लोगों को होम क्वारेंटीन कर दिया गया है और उनके संपर्क में आए अन्य लोगों की भी चानबीन की जा रही है जिल्ह चमबा में आए गी दो कुरोना रुक्यूम की बारे में पता चलते ही हमने बाहां चालक जो ऑस्षबान का मालिक भी है उसे रधा उसके परिवार के साक स्थ दस्यों को होम हूरेंटीन कर दिया इसके अत्रिक जो इस बाहन का वास्तिक मार्ण निंचालक है उसे भी उसके प्रिबार के 30 दस्यों साइक गाम सनेड भाटिया में होम प्रेंटिन कर दिया है क्योंकि हमें ग्यात हुआ है कि ये बाहन मालिक 30 अपरेल 2020 को इन दोनों व्यक्तियों को दवोटा बेरियर से अन्य लोगों के साथ लेकर गया है इन दोनों व्यक्तियों की कंटक्ट हिस्ट्री के बारे में भी जानकारी एक अठी की जा रही है और अभी तक हमने कुल 12 लोगों को इस नामले में होम परेंटिन किया गया है और आगे की जाच की हम कर रहे है सिटी चनल के लिए बद्दी से आदित्य चड़ा की रिपोर्ट